हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो फ्रेंड्स, आज है दिन बृहस्पतिवार और अभी हो रहा है शाम के एट थर्टी। तो अभी खाना खूना मेरा बन गया है और खाना बनने के बाद अभी नौ बजे तक हम लोग खाना खाते हैं। तो देखिए, अभी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं और नौ बजे तक जब तक खाना खाएँगे तो मैं आपके साथ एक बढ़िया सा DIY आज शेयर करने वाली हूँ और वो है पुरानी जीन्स का। तो फ्रेंड्स, आपके पास ये वीडियो सैटरडे को आएगा। तो फ्रेंड्स, जो मुझे अभी के बाद कंप्लीट इसे करना होगा, एडिटिंग करना होगा, तो वो मैं नेक्स्ट डे सैटरडे को, सॉरी फ्राइडे को करूंगी, तो आपके पास ये वीडियो सैटरडे तक आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, पुरानी जीन्स का बहुत ही बढ़िया आइडिया आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप भी पुरानी जीन्स को फेंक देते हैं तो आज के बाद पुरानी जीन्स को फेंकने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और जो आइडिया आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इससे प्लीज जरूर बनाइएगा, ये आपके बहुत ही ज्यादा यूजफुल होगा। तो फ्रेंड्स, आज अभी देखिए, अभी एट थर्टी हो रहा है, तो अभी मैंने खाना बना लिया और उसके बाद मैं तब तक नौ बजे तक मैं आधा घंटा वीडियो बना लेती हूँ। और उसके बाद जो खाना खाने के बाद टाइम बचेगा, दस बजे तक मेरा खाना बर्तन हो जाएगा। तब उसके बाद में देखिए बाकी की वीडियो जो कंप्लीट कर लूँगी। और अगर टाइम नहीं मिल पाया मुझे तो उसके बाद मैं नेक्स्ट डे सैटरडे को वीडियो पूरी कंप्लीट कर लूँगी और एडिटिंग करके आपके पास पहुंचा दूंगी। तो देखिए, मैं क्या करती हूँ, मुझे जब भी टाइम मिलता है ना तो मैं कैमरा लेके शुरू हो जाती हूँ वीडियो बनाने के लिए। मुझे ऐसा नहीं है कि स्पेशल टाइम निकालना पड़ता है। तो देखिए, दिन में जब भी मुझे टाइम मिलता है या मैं दिन में कर लेती हूँ, या फिर देखिए थोड़ा बहुत मेरा स्टिचिंग का काम होता है। तो आज भी जो मैंने दिन में काम किया, मैंने अपने ब्लाउजेस कंप्लीट किए थे, साड़ी में फॉल वगैरह मुझे लगानी थी। तो अभी गणेश चतुर्दशी आने वाली है, सात तारीख को मुझे कंप्लीट करके जो कपड़े देने थे वो मैंने कुछ कपड़े कंप्लीट कर लिए हैं और कुछ मैं कर लूंगी। तो फ्रेंड्स, अभी सात तारीख तक टाइम है, तो बाकी के कपड़े मैं कंप्लीट कर लूंगी और कुछ तो मैंने करके रेडी कर दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे जो मैंने कपड़े कंप्लीट कर लिए हैं और एक ब्लाउज में मेरी इसमें अभी तुरपाई करनी बाकी रही है ग्रीन वाले में, तो इसमें हुक काज बनाने रहे हुए हैं अभी। और यहाँ पे देखिए मेरी साड़ियाँ जो है फॉल पहना लिए मैंने और ब्लाउजेस भी कंप्लीट कर लिए। फ्रेंड्स, आजकल ना बाजू में स्लीव्स में के ही बाजू के जो डिजाइन चले हुए हैं बहुत ही ज़्यादा चले हुए हैं। नेक में डिजाइन हो ना हो, लेकिन स्लीव्स में डिजाइन होना ज़रूरी है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने जो इसमें स्लीव्स में डिजाइन बनाया हुआ है इस तरीके का सिंपल सा है और बहुत ही ज़्यादा चला हुआ है इस तरीके का डिजाइन। और यहाँ पे मैंने देखिए बाजू में भी एक डिजाइन बनाया हुआ है और पीछे वाले में गले में मैंने देखिए इस तरीके से यहाँ पे डिजाइन बनाया हुआ है, ड्रॉप शेप में यहाँ पे बना दिया है सिंपल सा। तो देखिए, ये जो ब्लाउज है वो बेल्ट ब्लाउज है, तो बेल्ट ब्लाउज ही आजकल डिमांड पे है, सिंपल ब्लाउज कोई भी नहीं पहनता। और बेल्ट ब्लाउज की ना फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो इसका भी इस तरीके का स्लीव्स बनाया हुआ है। अभी मैंने इसमें हुक काज नहीं किए हुए और बाकी का ये कंप्लीट हो गया है। तो साड़ियाँ भी कंप्लीट हो गई हैं, इसमें भी मैंने यहाँ पे फॉल पहना लिए हैं। तो अभी थोड़ा काम और बाकी रहा है, तब तक देखिए मैं आपके लिए DIY कुछ बना रही हूँ। तो यहाँ पे पुरानी जीन्स का मैंने आपके साथ DIY शेयर किया था, उसी के देखिए ये थोड़े थोड़े से कपड़े के टुकड़े जो हैं बचे हुए हैं। पीछे वाले जो जीन्स है ना, दो जीन्स थी तो पॉकेट जो पीछे की होती है बस वही ये है, दो जीन्स की दो दो पॉकेट पीछे की। अब देखिए आपको इस तरीके से रखना है इसे और स्टिच करना है।
तो यहाँ पे जितना भी आपके पास जीन्स के पॉकेट अगर बच जाते हैं तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास चार पॉकेट हैं तो यहाँ पे इनको बस स्टिच करना है वन बाय वन। तो एक एक करके हम देखिए इन्हें चार के चार यहाँ पे स्टिच कर देंगे। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ और इसी तरीके से आपको स्टिच करना है और स्टिच करने के बाद टॉप स्टिच भी आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने देखिए टॉप स्टिच भी लगा लिया है और मैंने ये स्टिच कर लिए हैं। अब स्टिच करने के बाद देखिए हमें इसे करना है बिल्कुल बराबर साइड से जो आपको इक्वल नहीं दिख रहा है तो इसे हम इक्वल कर लेंगे। तो पूरा देखिए यहाँ से मैंने ये बराबर में कट कर लिया है। तो कट करने के बाद देखिए कितना लंबा सा एक पीस हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो बढ़िया सा बहुत ही बढ़िया ये ऑर्गेनाइजर बनने वाला है पुरानी जीन्स का। अब यहाँ पे देखिए हम एक राइस बैग लेंगे तो यहाँ पे हमें इसकी अच्छी सी थिकनेस चाहिए होगी ताकि ये बिल्कुल स्टिप रहे, बिल्कुल भी ए, मतलब सॉफ्ट ना हो। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने राइस बैग के साथ इसे स्टिच कर लिया है। तो चारों साइड से आपको इसमें स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद देखिए मैंने कुछ पीस लिए हुए हैं कपड़े के यहाँ पे। तो कपड़े के जो पीस लिए हुए हैं इन्हें हमें बैक साइड पे लगाना है और यहाँ पे भी हम अपनी जिप बनाएँगे। तो देखिए यहाँ पे मैं मल्टीपर्पज इसमें जिप बना रही हूँ तो आपके लिए जो ऑर्गेनाइजर बनने वाला है मल्टीपर्पज ऑर्गेनाइजर है, आप इसमें कुछ भी सामान रख के ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप जिप जो है आपने जो पॉकेट बनानी है तो अपने अकॉर्डिंग बनानी है, कितनी भी आप ज़्यादा बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो कपड़ा लिया था उसे दोनों को स्टिच कर दिया। सिंपल स्टिच करने के बाद जो हमने जिप लिया हुआ है उसे इस तरीके से रखेंगे और इसे भी इसके ऊपर रखते हुए स्टिच कर लेंगे। तो इसे भी और इसे भी, तो इसे रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पे इन्हें कर लेते हैं स्टिच। तो चलिए ये मैंने स्टिच कर लिया। अब देखिए पॉकेट आप कितनी बनाना चाहें, अगर आप और बनाना चाहें तो आप बीच बीच में से इसे कट कर लीजिए और जैसे ही हमने ये वाली पॉकेट अटैच की है वैसे ही आपको सारी पॉकेट अटैच कर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे एक पॉकेट यहाँ पे बना लूँगी और तो यहाँ पे भी हमें इसे स्टिच करके देखिए मैंने स्टिच कर लिया है और मैंने जो है जिप भी यहाँ पे लगा ली है। अब जिप लगाने के बाद हमें इसमें इसमें रनर इंसर्ट करना होगा। तो रनर इसके अंदर इंसर्ट कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने इसके अंदर रनर इंसर्ट कर लिया है। अब जो इसका जो नेक्स्ट रनर है, यहाँ पे मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि जो रनर को लगाने का तरीका है वो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। कई लोगों को रनर लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता है, तो करना क्या है आपको, देखिए इस तरीके से आपको रनर के अंदर जिप को डालना है एक साइड से और जो दूसरी वाली जो जिप है वहाँ से देखिए आपको एक जो छोटी सी ये जो जिप है इसकी तार को खींच लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे ये तार को खींचने के बाद ना ये देखिए, तो अब ये तार जो है तार को आपको रनर के अंदर डालना है, क्योंकि जिप आपसे अगर नहीं जाती है तो यहाँ पे आपको तार को इसके अंदर डालना है। तो देखिए मैं फिर से बताऊँगी आपको, यहाँ पे जिप मैंने ले ली है और देखिए जिप को इसके अंदर फिक्स करेंगे। यहाँ पे रनर को, सॉरी रनर को हमें जिप के अंदर डालना है और उसके बाद देखिए जो दूसरा वाला है इसकी तार को हमें बिल्कुल यहाँ से बाहर खींच लेना है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है जिप को लगाने का, रनर को इसके अंदर इंसर्ट करने का। तो अब जो तार है ना, अब तार को ही आप रनर के अंदर डालेंगे। तो ये देखिए कितने इजी तरीके से चला जाता है, क्योंकि बस एक तार है और ये पीछे की साइड को आपको निकालना है। अब इसे निकालने के बाद अब ये पीछे से ना ये तार दिखेगी आपको।
तो मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए, ये देखिए, ये तार बाहर आ गई है। अब ये तार को आपको यहाँ पे पकड़ लेना है। तार को आप पकड़ेंगे ना तो इसी रनर को आप आगे खींचेंगे तो इजीली आपकी जिप इसके अंदर फिक्स हो जाएगी। तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जितनी आपको यहाँ पे जिप बनानी है उतनी आप बना लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने चार जो पीस है हमारा, चार जिप मैं इसमें लगा लूँगी। उसके बाद देखिए आपको इसे चारों ओर से स्टिच करना है कपड़े को, और जो आपने जिप बीच में स्टिच की हुई है, जो जिप लगाई हुई है, वहाँ पे भी आपको बीच बीच में वो जिप के ऊपर से स्टिच करना है। तो देखिए आप देख लेना कि पीछे वाली साइड जो आपकी जहाँ पॉकेट है वो बंद ना हो, क्योंकि मैंने उसके अकॉर्डिंग इसे जिप को लगाया हुआ है, जहाँ उसका ऊपर वाला हिस्सा आया हुआ है तो वहीं पे मैंने इसकी जिप लगाई हुई है। तो आप भी इस तरीके से जिप को लगाना, ताकि अगर आप बीच में से स्टिच करेंगे ना जिप के ऊपर तो आपका पीछे वाला साइड पॉकेट जो है बंद ना हो, उल्टी साइड की जो जीन्स साइड की है। तो यहाँ पे देखिए मैंने चारों साइड से स्टिच कर लिया है। अब देखिए बीच में हमें अभी पूरा ये एक ही है ऊपर से लेके नीचे तक। अब हमें जब जब जब, जब तक हम इसमें स्टिच नहीं करेंगे बीच वाला, तब तक ये पॉकेट सेपरेट नहीं होंगी। तो ऐसे आपको यहाँ पे देखिए इसे सेपरेट करना है। पॉकेट आपकी देखिए स्टिच करेंगे ना तभी आपकी जो पॉकेट होंगी सेपरेट हो जाएँगी। तो देखिए आप पीछे वाला साइड देख लेना कि आपका जो पॉकेट है वो बंद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने इस तरीके से ये बनाया था ताकि जो पीछे वाली जो पॉकेट है ना बस उतनी ही आपको ये वाला हिस्सा कट करना है जहां आप पॉकेट बना रहे हैं, जहां पे आपका ऊपर की जो पॉकेट है वो बनेगी। तो ये देखिए यहाँ पे मेरी पॉकेट बन गई है और देखिए ये हमारी एक साइड से चार पॉकेट ये बन जाती हैं और एक साइड से हमारा चार पॉकेट दूसरी वाली साइड से। अब ये जो ऊपर वाला मेरा कपड़ा बचा हुआ है इसे या तो आप इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए या फिर इसे कट कर लीजिए। तो क्योंकि मैं तो इसे यहाँ पे देखिए कट करूंगी, तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं साड़ी वाली जो लेस है उसे लगाऊंगी, तो साड़ी की लेस मैं लगाऊंगी इसलिए मैं इसे यहाँ पे कट कर दूंगी। तो यहाँ पे देखिए सिंपली मैंने आपको दिखाने के लिए इसे स्टिच कर लिया, तो आप ऐसे भी इसे छोड़ सकते हैं। अब देखिए जो साड़ी हमारे पास पुरानी होती है उसी की किनारियाँ मैंने निकाल ली थी लेस के लिए। अगर आपके पास लेस नहीं है तो आप इस तरीके से भी जुगाड़ लगा सकते हैं, जिन्हें हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, उसी लेस को हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो ये मेरे पास ज़्यादा है तो इसका मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि इसमें अच्छी खासी लेस लगेगी, पूरे चारों साइड से हमें इसे कवर करना है। अब देखिए जो इसका ऊपर वाला हिस्सा है ना वहाँ पे मैं इसे कट करूंगी। तो देखिए पहले मैं देख रही हूँ इसको कि ये ऐसे आ जाए। तो यहाँ पे देखिए मेरी साइड से पूरी साइड से मैंने इसमें लेस लगा ली है, बस सिंपली इस तरीके से मैं इसमें लेस लगा ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको भी इसी तरीके से लेस लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसमें लेस लगा ली है और जो ऊपर वाला हिस्सा था ना वहाँ पे भी मैंने लगा लिया और वो ब्लू वाला जो मैंने आपको दिखाया था वो मैंने कट कर दिया है। तो ये देखिए जो इसके रफ एंजेस निकले हुए हैं इन्हें भी कट कर लेते हैं ताकि हमारा जो ऑर्गेनाइजर बने वो बहुत ही फिनिशिंग के साथ रेडी हो। तो देखिए हमारा जो है रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने वेलक्रो लगा दिए, तो ये जिप को थोड़ा सा खोल लेना है आपको, जो पॉकेट है जीन्स वाला, इसे पॉकेट को खोलने के बाद ही यहाँ पे वेलक्रो लगानी है नीचे वाली साइड से, और ऊपर वाली साइड से भी आप वेलक्रो लगा लीजिए।
उसके बाद देखिए बढ़िया सा हमने यहाँ पे हैंगर में इसे फिक्स कर दिया है। तो देखिए आपको यूज़ करना इसे बहुत ही आसान है। तो मल्टीपर्पज़ इसमें पॉकेट बन गई है। तो आप इसको किसी भी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। देखिए चार पॉकेट इधर वाली साइड से और चार एक इधर वाली साइड से। बीच वाला पॉकेट मैंने बड़ा बनाया हुआ है यहाँ पे, बिग साइज़ का बनाया हुआ है ताकि इसमें हम कुछ अपना और भी सामान रख सकें। तो जैसे आपके आप घूमने के लिए जाते हैं, आप इसमें जो चश्मे वगैरह होते हैं ना, वो भी आप इसके अंदर रख सकते हैं। या देखिए जैसे इस तरीके के जो आपके इयररिंग्स वगैरह नेकलेस वगैरह कुछ भी तो मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर है, आप अपना कुछ भी सामान रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हैंग करना इसे बहुत ही आसान है तो हमने वेलक्रो लगाई हुई है, बीच में हैंगर लगा दीजिए। वेलक्रो से इसे बंद कर लीजिए हैंगर को और फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर अपने नेकलेस रख लिए हैं ताकि जो मुझे ज़रूरत के समय मिल सकें। अब यहाँ पे इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइज कर सकते हैं सामान। तो आप इसके अंदर कॉम वगैरह रख सकते हैं। आपकी जो बिंदियाँ वगैरह जो इधर उधर पड़ी रहती हैं या बच्चों की स्टेशनरी का सामान, सीजर वगैरह जो होती हैं, वो सब कुछ इसके अंदर रख सकते हैं क्योंकि ये मल्टीपर्पज ऑर्गेनाइजर है। आप दो से तीन भी इन्हें बना के रेडी कर सकते हैं। तो देखिए पुरानी जीन्स से हमने ये बनाया और कितना सुंदर सा, कितना बढ़िया सा हमारा ऑर्गेनाइजर बन गया है। और ये ऑर्गेनाइजर है ना जो सालों साल चलने वाला है, ऐसा नहीं है कि ये खराब हो जाएगा। तो बस एक बार बना लीजिए और सालों साल इसे यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे देखिए क्लेचर लगा सकते हैं, मैंने इसमें कॉम रख दी है। तो देखिए मैंने इसमें नेकलेस वगैरह भी रखे हुए हैं, बिंदी जो कि हमें हमेशा चाहिए होती है, कंघी, क्लेचर, ऐसे सामान जो कि हमें बिल्कुल ज़रूरत के समय हमेशा चाहिए होते हैं। तो ये सामने से दिखें, ऐसी जगह पर हम इन्हें रख सकते हैं। या तो आप क्या कर सकते हैं, अपने डाइनिंग टेबल पे भी इसे इस तरीके से हैंग कर सकते हैं या अपनी अलमीरा के अंदर हैंग कर सकते हैं, अगर आप ऐसा कुछ सामान रखते हैं जो कि आपको हमेशा ज़रूरत ना पड़े। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें इयरिंग्स भी रखे हुए हैं, तो मैंने यहाँ पे सारा सामान अपना इसमें रख के ऑर्गेनाइज कर दिया है। तो ये देखिए इसके अंदर मैंने अपने इयरिंग्स भी रखे हुए हैं ताकि ज़रूरत के समय मुझे ये मिल जाएं। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र हमने बना के रेडी किया हुआ है और बिल्कुल कम समय में, ना ही हमें हमें कोई इसमें ज़्यादा समय लगता है, ना ही हमारा पैसा लगता है। तो देखिए एक चेन हमने बस लेके आनी है जो कि हमारे पास पड़ी है। अगर आपके पास कोई पुरानी चेन है तो उसका भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे अपना सारा सामान इसके अंदर ऑर्गेनाइज कर दिया है। तो इस तरीके से आप भी बनाइए, पुराने कपड़ों को यूज़ करिए। तो देखिए पुरानी जीन्स अगर तो सबके ही पास पड़े रहते हैं, छोटे बच्चे की हूँ या बड़े की, और पॉकेट तो हर किसी में होते ही हैं। तो यहाँ पे मुझे तो बहुत ही पसंद आया था पुरानी जीन्स का ये आइडिया। तो देखिए मैंने ये फर्स्ट टाइम बनाया है और मैंने कहीं यूट्यूब में ये नहीं देखा, तो यही मेरे दिमाग में काफ़ी टाइम से जो जीन्स का मैंने ऑर्गेनाइजर आपके साथ शेयर किया था, बैग बनाया था, तो उसी के ये पड़े हुए थे। तो देखिए इन्हीं का मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया है। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना, अपने नियर और डियर में शेयर जरूर करना। इस मल्टीपर्पज ऑर्गेनाइजर को एक बार बना के ट्राई जरूर करना, आपको।
ज़रूर आपको ये पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टेशनरी का सामान इसके अंदर रख दिया है और देखिए इस तरीके से भी आप इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं स्टेशनरी का सामान जो कि बच्चों का इधर उधर बिखरा रहता है। तो मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर है तो आप इसे बनाइए और उसके बाद यूज़ करिए, आपको बहुत ही यूज़फुल लगेगा इस तरीके का ऑर्गेनाइजर। तो बिल्कुल ज़ीरो बजट में बनाया है हमने ये। तो फ्रेंड्स आपको बहुत ही ये पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.